तो आज का ब्लॉग इस्पेशल होने वाला कि दो बाइक का कंपरिजन होने वाला एक बुलेट का और अपनी आरवान पे एम बुलेट है क्लासिक 350 तो वह मेरे एक फ्रेंड का है तो वह करीबन दो साल से चला रहा है बुलेट तो यह एट मन्त हो गया यूस कर रहा हूं तो ग इससे पहले मैं बता दे तो पिछले बाले ब्लॉग में सबसे पहला कमेंड किसका था तो गाइस सबसे पहले कमेंड करते रहो आप से भी तो गाइस यह वाला अपनी आरवन एम जो यह मा की तरफ से आता है और यह रोल इंफिल्ड क्लासिक 350 जो रोल इंफिल्ड की तरफ से आता है तो इस बाइक को करीबन मेरा फ्रेंड दो या तीन साल से चला रहा है और आरवन पेम मेरे को एट मन्त हो गया यूस कर रहा हूं तो इसके बार में बताता हूं सबसे पहले रोल इंफिल्ड है बीस पोर और अपनी आरवन से बीसिक्स यह आता है क्लासिक रोल इंफिल्ड तो यह आपको बहुत ही मतलब लुक के मामले में अगर देख लो आप एकदम बोलते हैं अगर थाड़ वाला फिलिंग आएगा जैसे क्या आप बैसे वाला फिलिंग है इस बाइक को पर अगर आप बैठ होगे चलाओगे और इसका जो साउंड वह एक नंबर है बाद में सुनाता हूं और इस बाइक का अ नहीं आप लड़की बटाने जारो जबकर अगा हहाँ होगा है हुआ हाँ हे समझे परी ऐसाया है आप को फ Taylor प्रम चरुली और दो यह ल हम अगरो झालता मेरे खाल से ब्रेकिंग की बात करूँ गाइज तो ब्रेकिंग में जीत जाएगा गाइज आरओन फाइब क्योंकि इस पे डुएल चैनल एबियस है और इसका ब्रेकिंग इससे मुकाबले में इसका ब्रेकिंग बहुत जादा बढ़िया लगा में रोको और इसका भी सही है लेकिन इसके म कोफले यह बैटर है ब्रेकिंग के मामले में और यह भी आता है डूईल लेपेस में और यह भाइक भी आता है डुन अब्यशा की बात करें यह टीका और आरम आ तहां तो जमीन अस्मान का फरांट है दोनों बाइक में जब कि इसका सीजिए जदा है इसका सीजिए कम है तो यह एक negative करता है तो समझ लेना की प्रेंट्ड में कम है डेमें की बात करेगा इस इसमें आपको ग्यार शिफ्टिंग का दिखा देता है और ट्रेक्शन कंट्रोल बाकि स्पीड मीटर इसमें और भी फीचर से कॉलिंग का एसे मैस का इंडिगेटर का डिपर न्यूटल और अगर बाइक में कोई दिक्कत होता है तो यह बिलिंग करता है इंजन की तरफ से सर् हो तो गाइस टायर मेरे ख्याल से बुलेट का ही सही है एंड एमराफ का जो कंपनी के साथ आता है वह बहुत बेकार है और एक बार बुलेट आकर निकल गया तो पूरा स्टील का है अब देख सकते यहां पर मेरे को शायद ही कई पर प्लास्टिक मिलेगा एक दो पार्ट्स सेखQueef हईअरा टिकर regardless यह गर गिर गया तो समझे समय खता में पूरा लेकिन अगर बुलेट एक पर गिर गया तो बशनय का चांस है फुल तू फूल चांस है लेकिन अगर इह गिर गया तो पुरा खता में फ्यर अच्छ कुछ चला जाएगा इसमें इसमें ही अगर गास ब तरह से भी comfort महसुस नहीं होगा क्योंकि यह इसका सीट बहुत हाइट में है और इस पर कुशिंग जो है बहुत कम किया गया है अब देख सकतो बहुत ही कम है ना के बराबर है तो इसका है बहुत जादा है और पकरने का कोई जगा है नहीं जो लेड़ी से अगर बैढ़ गए साथ एक दम कुशिंग किया गया इसमें और इसमें पगड़ने का भी सिस्टम था लेकिन भाई ने खोल करका है मॉडिफाइट कि आना थोड़ा बहुत लेकिन इस पे फुल कमफट है लेडिस के लिए जैन्स के लिए भी इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है तो आपको एक तो सबसे पहले बुलेट का आप सुनते साउंड गाइस बुलेट का साउंड आपने सुन लिया बहुत ही मतलब खतरनाक सा साउंड है ऐसे लेग रहा है कि शेर आ रहा है तो अब बात है सीधा अरण फिप एम पे तो गाइस दूनों भाइक का आपने साउंड सुन लिया दूनों भाइक का साउंड ही ला जवाब है हरनों तो ये ज्यादा है मतलब ज्यादा लावड हिए बुलेट का सुद्ध ज्यादा ही लावड होते हैं क्योंकि इसका न्याप देख़ो कि बुलेट का बुलेट पायए जाथ है साउंड से और यह बाइक से आपको कान सा बाइक का सांट बडिया लगा तो आप कमेंड में जरूर बताना तो गाइस छोटा सा बुलाग था शॉट फो में आपको बताना था कि कौन सा बाइक बैस्ट आपके लिए तो मेरे अगार्डिंग आपको अगर फेरिंग बाइक चाहिए और आपके घर में लेडिस नहीं है आप अकेले टूरिंग कर तो अक आलेंड फिल पर जा सकते हैं उसका बजड़ भी थोड़ा कम है और माइलेज भी सब कुछ सही है तो दोनों में से आपको कौन सा बाइक पसंद लगा तो कमेंड में जा के बता दो आप और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करो लाइक पर शेयर करो कमेंड करो वै पिस्ते नेक्षे वाले व्लोग में तब तक के लिए बाइ